आरोग्य जागरूती आरोग्य जागरूती में आज हम टावी याने ट्रांस कैथिटर एरोटिक वॉल इंप्लान्टेशन के बारे में जानेंगे दोस्तो ये प्रोसेजर हमारे हार्ट के खराब वॉल को आसानी से बदलने की एक नई अत्यादोनिक तक्नीक है जिसमें ओपन सरजरी की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है मानो जैसे एंजोप्लास्टिक कर रहे हो एंजोप्लास्टि में हमें कैथिटर को जांग की नसों से हाट की नलिकाओं में डालते हैं और जहां ब्लॉकेज है वहाँ एक नई स्टेंट को फिक्स करते हैं कुछ ऐसा ही टावी प्रोसेजर में होता है जांक की नसों से वॉल तक एक कैथिटर डाला जाता है एक बलून के माध्यम से खराब वॉल के मुझ को बड़ा किया जाता है पिर उसी कैथेटर से एक कृत्रिम नया वाल वहां फिक्स किया जाता है कोई हार्ट ओपन सरजरी नहीं, टाके नहीं, पेशन्ट को कोई तकलिफ नहीं दो या चार दिन में पेशन्ट अपने घर जा सकता है है न कमाल की बार, ये नई तकनिक, विदेशों में तो लोग खुब अपना रहें और भारत में भी केवल मेट्रो सिटी में गिने चुने अस्पतावलों में इसका स्टेमाल हो रहा है दोस्तों, ये प्रक्रिया मराटवाडा में पहली बार इस साल हमारे अपने अउरंगाबाद शहर के कमल नैन बजाज होस्पिटल में की गई है इस प्रक्रिया को बखुबी अंजाम देने माले डॉक्टर अजित भागवत रदैरोक्त रद्न बजाज होस्पिटल अउरंगाबाद और बजाज होस्पिटल के सीओ श्रीवास्तों सर ने एक प्रेस कॉन्फरेंस लेकर सारी प्रक्रिया को प्रेस के सामने रखा आईए इस प्रोसेजर के बारे में अधिक जानकारी लेते हैं डॉक्टर आजित भागवत जिसे प्रिदेशा में अले चार अले में घर एक की सिरुवता होजिए मेट्र सिटी पारे में इस किम मत्रइज हाँ वार होस्पिटल में यहां शोद लावा समनना आपकर उत्ते हैंसा आस अगर हध्यावत वाल उनको लगदा है त्या वाल चीकिमत एक्वीस लाख हुए है और अता काई भारतिया कंपन्या सुधा यह चत आल ले आ है और अपन आतोस की सुर्वातिला कुफले उस्टीशी किवहन को जास दस्ते एक्षा वाल चीकिटि कभी भाला कर नहीं तर भारतिया कंपनेची सुना वाल आता आ जाले आ है कभी घर्चा चाहे ऑंडे अजू के अजू आजू काहीं हमशी सुधार्णा होने ची गरजा है अजू अजू आपकर आपकर भालवे उस्धे खराब जाले रावा तो चोग आजो आजारा है इतालो एरोटिक स्टिनोसिस असा मना आपट बलूचे साहिनी उगड़ कर तो चोग जालेगा नेक्स पैया मतना है अमी तो आप वाल रहीचा के लाया है लॉड़ के लाया अत्माला और फड़ावा ऑट जालों आजों पड़ावा बॉटाशाना है जिस्ते है याच्छा आतमालेटे बाली के रिफ्लेट साहिनी एक्सट पूर्णा वाल को ओपन उस ता सिलिंडर सारका इति वसक नमस्कार मुझे बेहत खुशी है कि मराटवाड़ा में बैजाज हॉस्पिटल का हेल्थ केर में योगदान अत्यन एहम रहा है आज के दिन मुझे ये अत्यन खुशी हो रही है आप लोगों को बताते हुए कि हमने टावी प्रोसीजर जो कि मराटवाड़ा में पहली बार किया गया है वो हमने अपना नाम पूरे हिंदुस्तान में उन हॉस्पिटलों में डाल दिया है जो ये प्रोसीजर कॉंप्लिकेट प्रोसीजर में जैसे कि आपने सुना डॉक्टर भागवत ने बताया कि डूलेशन ओवस्टेव बहुत घड़ जाता है और कॉंप्लिकेशन रेट और चांसेज बहुत कम होते है नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर अजीट भागवत है ये हमारे CEO अलोग श्रीवास्तम मैं कमल्ल हॉस्पेटल में हम ये चीज बताना चाहते है कि एक बड़ा इंपॉटन प्रोसीजर जिसको टाइवी बोलते है ट्रांस एयोटिक ट्रांस कैथेटर एयोटिक वाल इंप्लांटेशन याने बिना ओप्रेशन बिना चेस्ट ओपन किये पैर से हार्ट का वाल चेंज करना ये प्रोसीजर को टैवी कहते हैं पूरे मराटवाणा में ये प्रोसीजर फर्स टाइम पजाज हास्पेटली में करने का मोका हमें मिला और ये एक सतर साल की उमर की पेशन थी जिसको एयोटिक स्टिनोसिस ये बीमारी थी अभी तक ये बीमारी के लिए ओपन हाट सेजरी यही उपाय था लेकिन ये नए टेकनिक के जरीए हमने ये पेशन का इलाज पैर से ये भाल लगा के किया कि जिसके कारण उनको जो सरजरी के कॉम्प्लिकेशन रहते सरजरी के जो डिफिकल्टीज रहते उसका वो मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ा और ये मराटवाणा म की गई पहली प्रोसीजर थी इसका ये आप से शेयर करते हुए मुझे बहुत अनल होता है इल्डरली लोगों में होता है जो बुढ़ापे में 70 साल और उसके आगे ये डिसीज दिखाई देता है और जनरली आप हजार लोग देखेंगे तो उसमें दो या तीन लोगों में ये बीमारी दिखाई देती है और ये जो वाल रहता है हाट का में वाल वो ओपन न होने कारण हाट का में चेंबर रहता है उसपे काफी प्रेशर आता है और उसके कारण हाट फेल होता है और हाट पेशेंट को दम लगना चाते में दरद होना या आकों के सामने अंधिर आक चक्कर आना यह सिंटम्स आते हैं। एक दिन आइसी उ में रहता है। दो दिन पेशिंट जनरली वाड में रहता है। इंपोर्टन बात है यह जो वाल्व हमने पेशिंट को लगाया। यह इंपोर्टेड वाल्व है। और इसकी कीमत 21 लाख रुपे है। तो यह सामान्या आदमी के बाहर की बाहर की बात है लेकिन जैसे जैसे टेकनोलोजिकल अडवांसिस होएंगे जैसे जैसे अपने खुद इंडिया में यह भाल बनने लगेंगे, कुछ कंपनिया अल्रेडी बनाने लगें तो इसकी कीमत देरे देरे कम हो जाएंगी और मुझे एक उम्मीद है कि एक चार-पास साल के बाद यह चितर काफी बदल जाएगा जो गौवर्मेंट की योजनों में बैठा तो बहुत ही अच्छा होएंगा मैं यह मेंशन करना चाहता हूं कि सेंट्रल गौवर्मेंट आर्मी ऑफिसर्स के लिए आर्मी होस्पिटल में इसका परा खर्चा देती है लेकिन यह आम जंदा के लिए अभी तक उपलब्द नहीं है लेकिन दीरे दीरे इसकी तरफ कोशिश करना ज़रूरी है